श्रिमत भगवद कीता यथा रूप अध्याए 4 दिब्विय ग्यान भगवन श्री कृष्ण ने कहा, मैंने इस अमर योग विध्या का उपदेश सुर्यदे विवस्वान को दिया और विवस्वान ने मनुशे के पिता मनुखो उपदेश दिया और मनुखो ने इसका उपदेश एकश्वांको को दिया इस परकार यह परमविज्ञान गुरु परमपरा द्वारा प्राप्त किया गया और राजर्शियों ने इसी विध्या से इसे समझा किन्तु काल कर्म में यह परमपरा छिन हो गई है अतो यह विज्ञान यथा रूप में लुप्त हो गया लगता है आज मेरे द्वारा वही यह प्राचीन योग यानी प्रमेश्वर के साथ अपने संभंद का विज्ञान तुम से कहा जा रहा है क्यूंकि तुम मेरे भग तथा मित्र हो अतो तुम इस विज्ञान के दिब्य रहस्य को समझ सकते हो अर्जुन ने कहा सूर्यदेव विपस्वान आप से पहले हो चुके हैं तो फिर मैं कैसे समझूं कि प्रारम में भी आपने उन्हें इस पिद्या का उपदेश दिया था श्री भगवान ने कहा तुम्हारे तथा मेरे अनेका अनेक जन्म हो चुके हैं मुझे तो उन सब का स्मरण है किन्तु है पर्तम तुम्हें उनका स्मरण नहीं हो सकता है यद्यवी मैं अजनमा तथा अविनाशी हूँ और यद्यवी मैं समस्त जीवों का स्वामी हूँ तो भी परतिये की यूग में मैं अपने आदी रूप में प्रकट होता हूँ हे भरंतोईशी जब भी और जहां भी धर्म का पतन होता है और अधर्म की प्रदानता होने लगती है तब तब मैं अवतार लेता हूँ भक्तों का उद्धार करने दूश्टों का बिनाश करने तथा धर्म की फिर से स्थापना करने के लिए मैं हर यूग में परकट होता हूँ हे अरजुन जो मेरे अविर्भाव तथा कर्मों की दिब्विय परकर्ती को जानता है वो इस शरीर को छोड़ने पर इस भोतिक संसार में पुना जन नहीं लेता अपितु मेरे सनातन धाम को प्राप्त होता है आसकती भाय तथा क्रोध से मुक्त होकर मुझ में पूर्णता तनमे होकर और मेरी शरन में आकर बहुत से व्यक्ति भूत काल में मेरे ग्यान से पवित्र हो चुके हैं इस परकार से उन सबों ने मेरे प्रती दिव्य प्रेम को प्राप्त किया है जिस भाव से सारे लोग मेरी शरन घ्रन करते हैं उसी के अनुरूप मैं उन्हें फल देता हूँ हे पार्थ परती एक व्यक्ति सभी प्रकार से मेरे पत का अनुगमन करता है इस संसार में मनुश्य सकाम कर्मों में सिध्धी चाते हैं फल सरूप वो देवताओं की पूजा करते हैं निसंदे इस संसार में मनुश्य को सकाम कर्म का फल शिगर प्राप्त होता है प्रकृति के तीनों गुणों और उन से संभंध कर्म के अनुसार मेरे द्वारा मानव समाज के चार भिवाग रचे गए हैं यद्यभी में इस व्यस्ता का सत्रश्टा हूँ किन्तु तुम यह जान लो कि मैं इतने पर भी अव्यव अकरता हूँ मुझ पर किसी कर्म का प्रभाव नहीं पड़ता ना ही मैं कर्म फल की कामना करता हूँ जो मेरे संभंध में इस सत्रश्टे को जानता है वो भी कर्मों के फल के पाश में नहीं बनता प्राचीन काल में समस्त मुक्तात्माओं ने मेरी दिब्य प्रकृती को जान करने की ही कर्म किया अता तुम्हें चाहिए कि उनके पद्चिनों का अनुसरन करते हुए अपने कर्तब्य का पालन करो कर्म क्या है और अकर्म क्या है इसे निश्चित करने में बुद्धिमान व्यक्ति भी मोग रस्थ हो जाते हैं अते मैं तुम को बताऊँगा कि कर्म क्या है जिसे जानकर तुम सारे अशुप से मुक्त हो सकोगे कर्म की बारीकियों को समझना अत्यंत कठिन है अता मनुश्य को चाहिए कि वो ये ठीक से जाने कि कर्म क्या है, बिकर्म क्या है और अकर्म क्या है जो मनुश्य कर्म में अकर्म और अकर्म में कर्म देखता है वो सभी मनुश्य में बुद्धिमान है और सब प्रकार के कर्मों में प्रवर्ट रहे कर भी दिब्य स्थिति में रहता है जिस विक्ति का प्रतेक प्रियास इंद्रियत रिप्ति की कामना से रहित होता है उसे पूर्ण ग्यानी समझा जाता है उसे ही सादू पुरुष ऐसा करता कहता है जिसने पूर्ण ज्यान की अगनी से कर्म फलों को भसमसात कर दिया है अपने कर्म फलों की सारी आसकती को त्याग कर सदेव, संतुष्ट तथा स्वतंतृत रहे कर वो सभी परकार के कारियों में व्यस्त रहे कर भी कोई स्काम कर्म नहीं करता ऐसा ग्यानि पुरुष, पूर्ण रूप से सयमित मन तथा बुद्धी से कारे करता है, अपनी संपत्थी के सारे स्वामितिय को ट्याग देता है, और केवल शरीर निर्वा के लिए कर्म करता है, इस तरह कारे करता हुआ वहोँ पाप रूपी फ्लों से पर्वावित नहीं हो कर्म करता हुआ भी कभी भंदता नहीं है। जो पुरूश परकर्ती के गुणों के प्रती अनासक्त है और जो दिब्य ग्यान में पूर्णता स्थित है उसके सारे कर्म ब्रह्मा में लीन हो जाते हैं। जो व्यक्ती कृष्ण भावना मृत में पूर्णता लीन रहता है उसे अपने आध्यात्मिक कर्मों के योगदान के कारण अवश्य ही भगवत दाम की प्राप्ती होती है क्यूंकि उसमें हवन आध्यात्मिक होता है और हवी भी आध्यात्मिक होती है। कुछ योगी बिविन परकार के योगों द्वाराद देवताओं की भली भांती पूजा करते हैं और कुछ परभर्मा रूपी अगनी में आहुती डालते हैं। इन में से कुछ शर्व, नादी, किरियाओं तथा इंद्रियों को मन की नियंतरन रूपी अगनी में सुहा कर देते हैं तो दूसरे लोग इंद्रे विश्यों को इंद्रियों की अगनी में सुहा कर देते हैं। दूसरे, जो मन तथा इंद्रियों को वश में करके आत्म साक्षातकार करना चाहते हैं, संपूर्ण इंद्रियां तथा प्राण वायू के कारिया को सयमित रूप से अगनी में आहुती कर देते हैं। कठोर बृत अंगिकार करके कुछ लोग अपनी संपत्ती का त्याग करके कुछ कठिन तपस्या द्वारा, कुछ अश्टांग योग पद्धिती के अभ्यास द्वारा अथ्वा दिव्य ग्यान में उन्नती करने के लिए वेदों के अध्यन द्वारा प्रवुद बनते हैं। रोक कर समाधी में रहते हैं। अन्य योगी कम भोजन करके प्राण की प्राण में ही आउती देते हैं। ये सभी यग्य करने वाले यगों का अर्थ जानने के कारण पाप करमों से मुक्त हो जाते हैं और यगों के फल रूपी अमरित को चक कर प्रम धिपी आकाश की और रहे सकता तो फिर अगले जन्म में कैसे रहे सकेगा। ये विविन परकार के यग्ये बेद सम्मत हैं और ये सभी विविन परकार के करमों से उत्पन हैं। इन्हें इस रूप में जानने पर तुम मुक्त हो जाओगे। हे परतम द्रव्य यग से ग्यान यग्य श्रेष्ठ है। हे पार्थ अंतत्तो गत्वा सारे करम्य यग्यों का आवसान दिव्य ज्यान में होता है। तुम गुरू के पास जाकर सक्agtय को जानने का प्रियास करो। उनसे बिनीत होकर जिग्यासा करो और उनकी सेवा करो। स्वरु प्रसिद व्यक्ति तुमें ज्यान परदान कर स क्यूंकि उन्होंने सत्य का दर्शन किया है। दुक सागर को पार करने में समर्थ होगे। जैसे परजोलित अगनी इंधन को भस्म कर देती है। उसी तरह है अरजुन ग्यान रूपी अगनी भोतिक कर्मों के समस्त फलों को जला डालती है। जो श्रधालू दिव्य ग्यान में समर्पित है और जिसने इंद्रियों को वश्मे कर लिया है वो इस ग्यान को प्राप्त करने का अधिकारी है और इसे प्राप्त करते ही वो तुरंत आध्यात्मिक शान्ती को प्राप्त होता है। किन्तु जो अज्यानी तथा श्रदा विहीन व्यक्ति शाष्त्रों में संधे करते हैं, वो भगवत भावना मृत नहीं प्राप्त करते, अपितु नीचे गिर जाते हैं। संशे आत्मा के लिए ना तो इस लोक में ना ही परलोक में कोई सुख है, जो व्यक्ति अपने कर्म फलों का परित्या करते हुए भक्ति करता है और जिसके संशे दिव्य ग्यान द्वारा विनिष्ठ हो चुके होते हैं, वही वास्तव में आत्म प्रायन है, है धननजे, वो कर आत्मों के वंदन से नहीं बनता, अतेव, तुमारे हिर्द्य में अज्ञान के कारण जो संशे उठे हैं, उन्हें ज्ञान रूपी शष्ट्र से कार डालो, है भारत, तुम योग में संबन्वित होकर खड़े हो जाओ और युद करो